नमस्कार दोस्तों में राजिंदर चोदरी अपनी यूटूब चैनल पे आपका स्वागत करता हूं देखो अपन मैतेमेटिक्स कर रहे थे मैतेमेटिक्स पढ़ रहे थे मैतेमेटिक्स में अपने interior angle bisector और exterior angle bisector से cushion कर रही थी उन्ठेयोरम से cushion कैसे बन के आती है और उनको कैसे sol किया जाता है अब देखो next cushion cushion दे रखा है तिरबूजे ABC में तिरबूजे ABC में कौन A के आंतरिक और बाईये सम्दीवाजक कौन A के आंतरिक एवं बाईये सम्दीवाजक बाईये क्रम से भूजा BC को D वे बिंदू पर काड़ते हैं वे इ बिंदू पर काड़ते हैं ठीक है और अपने से दे रखा है यदि AB बराबर 6 सेंटीमेटर यदि AB बराबर 6 सेंटीमेटर BC बराबर 8 सेंटीमेटर BC बराबर 8 सेंटीमेटर और CA बराबर 4 सेंटीमेटर और CA बराबर 4 सेंटीमेटर तो D E की लंबाई क्या होगी Then find D E D E अपने को बताना है कि D E की लंबाई क्या होगी अब देखो इस question को कैसे करेंगे सबसे पहले अपन क्या बनाते हैं तिर्बूज बनाते हैं ठीक है ये कोण A का आंत्रिक सम्दीबा जग हो गया ये A हो गया B हो गया C हो गया और ये E हो गया ये बाईय सम्दीबा जग हो गया E बिंदू पे काड़ता है ठीक है अब देखो A B C में कोण A की आंत्रिक और बाईय सम्दीबा जग करम से बूजा B C को D वर E बिंदू पर कारते हैं, यदि AB बराबर 6 cm, AB कितनी दे रखिए, 6 cm दे रखिए, और BC बराबर 8 cm, ये BC कितनी दे रखिए, 8 cm दे रखिए, CA बराबर 4 cm, ये CA 4 cm दे रखिए, Then find D E, D E की क्या बतानी है अपने को, लंबाई बतानी है, तो यहां से यहां तक की, देखो यहां से यहां तक की लंबाई बतानी है अपने को, यह D E की लंबाई बतानी है, यहां से यहां तक की लंबाई बतानी है, ठीक है, अब देखो सबसे पहले, अपन अनुपात निकाल लेते हैं, A B, अनुपात C A, या A C, तो यह हो जाएगा अपने 6 अनुपात 4, तो यह 3 अनुपात 2 आजाएगा अपने पास, तो इसका मतलब क्या हुआ, देखो यह भी किस अनुपात में होगी, B D और C D किस में होगी, आंत्रिक इंटीरियर एंगल बाई सेक्टर थे और हमसे, यह 3 होगी, और यह 4 होगी अनुप बाई सेक्टर से यह पूरी यहाँ से यहाँ तक की B D सोरी B E कितनी होगी, 3 होगी और C E कितनी होगी, यह 2 होगी, यह एक्सटिरियर एंगल बाई से थे और हमसे होगी बे तीन होगी, तो C CE कितनी होगी CE 2 होगी तो यहां से देखो यह पूरी 3 है और CE 2 है इसका मतलब यह यहां से यहां तक कितनी रह गई exterior angle bisect trithorem से 1 रह गई यह वाली value कितनी रह गई 1 रह गई तो देखो अब इस question को कैसे करेंगे तो यहां से देखो यह 1 है एक की value कितनी दे रखी है 8 दे रखी है एक की value कितनी दे रखी है 8 दे रखी है देखो 20 की लंबाई अपन ने अनुपात में निकाल लिया exterior angle by sect trithorem BC की लंबाई कितनी हो जाएगी 1, एक की value कितनी हो जाएगी 8 दे रखी है 24 cm पूरी 3 की value मतलब B, E की लंबाई हो गई है B, E कितनी हो गई 24 cm हो गई अब देखो interior angle by sector 3 की 24 हो गई तो 2 की कितनी हो जाएगी यहां से यह CE की लंबाई निकाल लूँगा में तो 2 की कितनी हो जाएगी 2 की 16 cm तो देखो CE की लंबाई आ गई है कुल मिला के मेरे को निकालना क्या है DC plus CE DC plus CE यही निकालना है यह बराबर हो जाएगा मेरे DE के तो देखो मैंने CE की लंबाई तो निकाल ली कितनी निकाल ली 16 cm मेरे को कुल मिला के DC की लंबाई निकालना है अब इसमें देखो इंटिरियर एंगल वाई सेक्टर थ्योरम से यह एकस्टिरियर एंगल वाई सेक्टर थ्योरम हो गई एक्स्टीरियर एंगल बाइसेक्टर अब देखो इन्टीरियर एंगल बाइसेक्टर थे और हमसे ये देखो AB अनुपाद AC 6 अनुपाद 4 तो कितना रहे गए ये 3 अनुपाद 2 ठीक है ये 3 अनुपाद 2 के अनुपाद में क्या करेगी विभाजित करेगी अब पूरी 5 के वेल्यू कितनी दे रखी है 8 ये देखो तीन और 2 इंटीरियर एंगल बाइसेक्टर से 5 के वेल्यू कितनी हो गई 8 तो DC की लंबा यहांसे कितनी हो जाएगी DC, DC 2 है तो 2 की value कितनी हो जाएगी तो यहाँ से ही हो गया 16 बटा 5 DC की लंबाई कितनी आ गई 16 बटा 5 अब देखो यहाँ पे यह DC 16 बटा 5 हो गई और यह 16 हो गई यह मेरे को DE की लंबाई प्राप्त हो जाएगी तो यहाँ से देखो 96 बटा 5 यह क्या हो गई मेरे DC की लंबाई आ गई और यही क्या है आंसर है इसको और भी शोल कर सकते हैं देखो यह हो जाएगा ठीक है तो देखो यह exterior और interior angle bisector theorem का क्या था एक mixed question था जो मैंने आपको क्या करवा दिया है यहाँ पे solve करवा दिया है 96 में 5 का भाग लगाएंगे अपने 96 को 5 से डिवाइड गरेंगे तो गुनीज 10 मलव 2 क्या हो जाएगा इसका आंसर हो जाएगा यह mixed question हो गया और इन question को कैसे solve किया जा सकता है देखो पहले यहाँ पे क्या अपने को D E की लंबाई पूचा है तो D C और C E दोनों मिला की D E होता है तो पहले exterior angle by sector से मैंने C E की लंबाई निकाल ली और interior by angle sector से D C की लंबाई निकाल ली और दोनों को जोड दिया तो मेरे पास गुनीज 10.2 इसका answer आ गया D E की लंबाई आ गयी मेरे पास ऐसे इन क्यूशनों को सोल किया जाता है और ऐसे ही क्यूशनों को क्या करेंगे अपन सोल करेंगे ये बेस्ट तरीका इनको सोल करने का ठीक है तो ये क्यूशन अपने exterior और interior angle by sector का mixed क्यूशन हो गया अब इससे आगे देखो आपको मैं Stuart theorem पढ़ाऊंगा Stuart theorem किस काम में आएगी अपने Stuart theorem अपने जो ये angle by sector है इसकी लंबाई ग्याद करने के लिए Stuart theorem का प्रियोग किया जाता है लेकिन Stuart theorem को पढ़ाने से पहले cosine rule पढ़ाऊंगा मैं आपको cosine rule से ही Stuart theorem निकल के आती है तो पहले देखो cosine rule तो heading डालनी है cosine rule cosine rule से ही Stuart theorem निकल के आती है और मैं आपको पूरू भी देदूंगा cosine rule का कहां से cosine rule बना अपना और किस तरीके से अपने triangle में इसका apply कर सकते है और उससे ही निकल के आती है Stuart theorem तो heading डालनी है cosine rule cosine rule थोड़ा बड़ा बना लिती है ये अपने को क्या दे रखा है triangle a, b, c a के सामने वाली बुजा को क्या मानती है छोटा a b के सामने वाली बुजा को छोटा b और c के सामने वाली बुजा को छोटी शीशी के रखाते है अपन दिनोट करते है अब देखो cosine rule अपना क्या खहता है cos a बराबर होता है अपना देखो जिसके सामने वाली बुजा है वो गठा देनी है अब देखो यहाँ पे b square plus c square minus a square बटे 2bc यह क्या हो गया अपना cosine rule हो गया ऐसे ही देखो cos b बराबर cos b ले रहा हूं में तो इसके सामने वाली बुजा गठा देंगे तो यह हो गया a square plus c square minus b square बटा 2ac यह cos b हो गया अपना ऐसे ही cos c निकालेंगे अपन cos c होता है देखो c के सामने वाली यह गठा देंगे तो यहाँ से a square plus b square minus c square बटा 2ab यह क्या है cos sign rule है इसका पुरूब भी मैं आपको देदूंगा अभी देखो कैसे यह rule अपना triangle के अंदर निकल के आया है और किस तरीके से अपन triangle में इसको apply कर सकते हैं अभी यहाँ से देखो यहाँ से एक और result निकार सकता हूँ में 2bc cos a यह multiply हो जाएगा इदर जाके 2bc बराबर हो जाएगा b square plus c square minus a square ऐसे इसमें देखो यह multiply हो जाएगा तो cos b बराबर यह multiply होने पर 2ac बराबर a square plus c square minus b square ऐसे इसमें हो जाएगा cos c 2ab a square plus b square minus c square ठीक है अब इसको इदर ले आते हैं और c को इदर ले जाते हैं सभी में ऐसा करते हैं तो देखो यह करने के बाद में एक standard result निकल के आया अपने पास क्या a square यहां से देखो यहां से यहां से मालो इसी से पहले यह result निकल के आया और इस से यह result निकल के आ रहा है b square plus c square और ये इदर आएके लेस हो जाएगा तो cos A 2BC SE B square A square प्लस C square माइनस cos B 2AC और ये यहां से C square A square A square प्लस B square माइनस cos C 2AB ये क्या हो गया अपना एक standard result हो गया और इसको आपको दिमाग में ही बिठा लेना है ये याद नहीं रख सकते अपने दिमाग में नहीं बिठा सकते तो केवल इन तीनों result को तो अपने दिमाग में ही बिठाना है अभी देखो पूरूब दे दूँगा मैं कहां से आया है ये rule ये rule क्या होता है अपना cosine rule होता है और इसमें देखो इसको इधर multiply कर दिया है मैंने और फिर क्या किया है ये देखो A square minus A square इसको इधर ले आया है पलस में हो गया इसको इधर ले गया ये किस में हो गया minus में हो गया तो यहां से ये एक अपने पास क्या निकल के आ जाता है standard result निकल के आ जाता है ठीक है और इसमें आपन देखो इसी cosine rule से ही क्या बनी है अपनी Stuart theorem बनी है जो मैं आगे पढ़ाऊंगा आपको और उसी इसे अपन क्या angle by sector की लंबाई ग्यात कर सकते है तो इस rule को उतारो इसका फुरूब दूँगा में कहां से ये rule आया है देखो next next में क्या कर रहा हूं इसका आपको फुरूब दे रहा हूं cosine rule कहां से आया है कैसे आया है आपको तो केवल ये result द्यान रखना है जितने star हो सकते हैं उतने star अपने copy में notebook में लगाना है और इस नियम को क्या करना है द्यान में रखना है इससे देखो sine rule से cosine rule से question में आपको geometry के अंत में करवाँँगा क्योंकि इनसे SSE में इनमें previous year में बहुत कम question आए हुए है इसलिए वो question में आपको बाद में करवाँगा ये theorem समझाने मेरे को इसलिए पड़ी क्योंकि इसी से अपनी Stuart theorem निकल के आई है और Stuart theorem से अपन angle by sector की लंबाई ग्यात कर सकते हैं अपन अभी angle by sector पढ़ रहे है तो angle by sector से एक भी question अपना छूटना नहीं चाहिए इसलिए ये theorem आपको पहले समझाने पड़ी देखो कहां से ये rule कहां से आया है उसका पुरूब देखो ये triangle है मेरे पास इस triangle की ये मैंने height बना लिए height हमेशा 90 degree पे सामने वाले पुजा पे 90 degree पे कारती है सामने वाले पुजा पे क्या होती है लंब होती है तो ये क्या होगे इसकी height हो गई अब देखो इस पुजा को मैंने क्या मान लिया x तो ये मेरे पुजा क्या हो जाएगी a minus x ये पुजा क्या हो गई a minus x इसको x माना तो ये वाले पुजा क्या हो गई a minus x हो गई अब देखो यहां से देखो ये क्या हो गई तिरबुजगी height हो गई अब देखो तिरबुजगी a b d में ये गो d point मान लेते हैं इसको d point ठीक है ये a b d तिरबुजगी a b d में देखो इसमें height कैसे निकालेंगे पाइता गोरस परिमेखा उप्योग करके अपने इसमें से क्या निकाल सकते हैं height निकाल सकते हैं ये 90 degree का कोण है ये करण हो जाएगी ठीक है ये लंब हो गई और ये आदार हो गई तो देखो height कैसे निकालेंगे इसमें से height कैसे निकलेगी c का square minus x का square इस करण के square में से यदि base का square minus कर दूँगा तो ये मेरी पास क्या निकल के आ गई इसकी height निकल के आ गई ऐसे ही देखो triangle ADC triangle ADB में मैंने height निकाल ली ऐसे ही देखो triangle ADC ADC में इस बुजा की लंबाई कैसे निकालेंगे ये क्या हो गई height इसकी लंबाई कैसे निकालेंगे ये b square इसमें से गठा देंगे अपन a minus x का whole square ये गठा देंगे ये देखो 90 degree का कोण हो गया इसके सामने एक कर्ण हो गई कर्ण में से ये वाली बुजा गठा देंगे तो इस a d c में इस वाली बुजा की क्या आ जाएगी ये लंबाई आ जाएगी अब यहां से देखो दोनों हाइट अपने क्या हो गई बराबर हो गई तो यहां से c square minus x square और इन दोनों हाइट हो गए इनको अपने निकाला तिर्बुज दो अलग अलग तिर्बुजों में परियोग करके निकाला पाइता गोरस परिमेयक हो तो यहां से ये height और ये height बराबर हो गई इसको देखो a minus b के whole square से खोल लेंगे तो यह क्या हो गया अपने पास a square minus x square plus 2ax यह हो गया अब यहां से देखो यह minus x square और यह minus x square कट गया अब यहां से यह 2ax है यह क्या रग है अपने पास c square b square minus a square plus 2ax अब यहां से देखो c square इसको एक तरफ ले लेते हैं इसको इदर ले आते हैं 2ax b square minus a square और minus c square अब यहां से देखो minus common यह plus है इदर आके minus में हो जाएगा तो यह minus common लेने पर minus से minus कर जाएगा तो 2ax बराबर हो जाएगा a square plus c square minus b square अब देखो इस 2a को इसके नीचे ले आता हूँ तो x का मानिया से आ गया a square plus c square minus b square और यह 2a ठीक है अब देखो दोनों तरफ c से बाग लगाने पर दोनों तरफ c से बाग लगाने पर दोनों तरफ क्या कर रहा हूँ में c से बाग लगा रहा हूँ तो यहाँ पर देखो यह हो जाएगा x बटा c बराबर हो जाएगा अपना a square plus c square minus b square बटा यह 2a है c से बाग लगाने पर 2a c हो जाएगा अब यहाँ पर देखो x बटा c x बटा c को मैं क्या लिख सकता हूँ x बटा c ठीक है x यह हो गया और बटा c मतलब यह क्या हो गया मेरे पास यह देखो यह कोण लूँगा में इसकी जगह कोश भी लिख सकता हूँ में क्योंकि इस कोण को लेने पर यह क्या हो जाएगा मेरे पास करण और यह क्या हो जाएगा आदार यह क्या हो जाएगा लंब कोस B को लेने पे यह आदार हो गया, यह कर्ण हो गया 90 डिगरी के सामने और यह लंब हो जाता है, तो X बटा C, आदार बटा C, देखो कोस क्या होता है, कोस बराबर होता है, आदार बटा कर्ण, यह अपना क्या होता है, कोस होता है, तो देखो यहाँ पे cos भी लिख सकता हूँ में, cos भी लिखूंगा, तो यह क्या हो जाएगा आधार और यह बटी में क्या हो जाएगा कर्ण, यहाँ पे भी देखो आधार बटा कर्ण दे रखा है, तो कुल मिला के मेरे पास यह result आ गया, और यह अपना क्या हो गया, पुरू AC, यह result अपने पास निकड़ के आए, ऐसे ही उन और जो दो बच्चे हुए हैं, उन कोणों को भी अपन क्या कर सकते हैं, शिद्ध कर सकते हैं, यह क्या हो गया, इती सिद्धम, इती सिद्धम, ठीक है, तो इस परकार से अपन, cos sign rule, triangle में लगाते हैं, और cos sign rule, यह जरूरी ह स्टूवर्ट ठीक करने के लिए, इसलिए मैंने पहले आपको cos sign rule बताया है, और इसी परकार से अपन cos sign rule को क्या करते हैं, फुरूफ करते हैं, यह आपको दिमाग में रखना है, जो पहले वाले तीन result बताये थे, वो आपको दिमाग में रखना है, और cos sign rule को तो अपने दि रखना है, sign rule भी मैं तो कून था, sign rule से अपने interior angle by sector theorem और exterior angle by sector theorem निकल के आई थी, तो देखो आज के लिए इतना ही, काफी है, धन्यवाद